यूपी के 15 जिलों में आंधी तूफान के साथ भारी बारिश की चेतावनी, जाने अन्य राज्यों के मौसम का हाल। देश के कई राज्यों में बारिश का दौर जारी है। मौसम विभाग के मुताबिक उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में बारिश का ये सिलसिला मंगलवार 20 सितंबर तक बना रह सकता है। मौसम विभाग के मुताबिक 20 सितंबर से उड़ीसा और गंगीय पश्चिम बंगाल में अलग अलग क्षेत्रों में तेज बारिश का एक नया दौर शुरू होने की संभावना है। अगले 3 से 4 दिन में यह स्थिति देश के पूर्व, मध्य और पूर्वी भागों तक बनी रहेगी। मौसम विभाग ने यूपी में 19 सितंबर को बारिश के साथ आंधी तूफान का पूर्वानुमान जारी किया है। लखनऊ स्थित मौसम केंद्र ने राज्य के पूर्वी हिस्सों के 15 जिलों में अगले 24 से 48 घंटों के दौरान मध्यम से तेज बारिश होने की संभावना जताई है। मौसम विभाग के मुताबिक जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और पूर्वी उत्तर प्रदेश में 20 से 21 सितंबर तक गरज के साथ मध्यम से मूसलाधार बारिश होने की संभावना है। वहीं उड़ीसा और पश्चिम बंगाल पश्चिमी क्षेत्र के कुछ हिस्सों सहित भारत के पूर्वी हिस्से में भी इसी तरह का मौसम रहने की भविष्यवाणी की गई है। दिल्ली एनसीआर की बात करें तो सोमवार को दिन भर बादल छाए रहेंगे, कुछ स्थानों पर हल्की बारिश हो सकती है। उड़ीसा में भारी बारिश का अलर्ट। मौसम विभाग ने कम दबाव क्षेत्र के चलते उड़ीसा में अगले 3 दिन में भारी बारिश की चेतावनी दी है। मौसम विभाग के मुताबिक भुवनेश्वर, कोरापुट, मलकानगिरी समेत कई और जिलों में जोरदार बारिश हो सकती है। मौसम विभाग ने भारी बारिश को लेकर येलो अलर्ट जारी किया है। मौसम विज्ञान केंद्र ने आज सोमवार को पुरी, कालाहांडी, कंधमाल और गंजाम में कुछ स्थानों पर सोमवार के लिए येलो अलर्ट जारी किया है। दिल्ली व आसपास के क्षेत्रों में सोमवार को आंशिक रूप से बादल छाए रहेंगे। अगले 5-6 दिन तक बरसात होने की संभावना नहीं है। अधिकतम एवं न्यूनतम तापमान रह सकता है 34 और 24 डिग्री सेल्सियस। 25 या 26 सितंबर को एक बार फिर हल्की बरसात होने के आसार। बिहार में दक्षिण पश्चिम मानसून के सक्रिय होने से रोज बारिश हो रही है। पूरे बिहार में मौसम का यही हाल है। सोमवार को सुबह भी राजधानी पटना समेत प्रदेश के कई इलाके में बादल छाए हुए हैं। मौसम विज्ञान केंद्र के पूर्वानुमान के अनुसार एक हफ्ते तक मौसम ऐसा ही रहेगा।